Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। रात का नौ बज गया है और आज का सेशन पाँच मिनट लेट हुआ है स्टार्ट। ओके, थोड़ा लेट हो गया इसीलिए पाँच मिनट लेट कर दिए हैं। तो जल्दी से सब लोग लाइव सेशन को ज्वाइन कर लो। ओके, DANGAL का सेट नंबर फोर जो है यहाँ पर होने वाला है और कल सुबह में यानी कि सुबह आठ बजे से बहुत ही धमाकेदार सेशन होने वाला है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का। ठीक है, वन वर्ड का कल कल जो है पूरा फुल्ली टेस्ट होने वाला है। मोर देन 200 प्लस क्वेश्चन होंगे, मोर देन 200 प्लस क्वेश्चन। तो सब लोग सुबह में जो है एकदम धमाकेदार सेशन के लिए कंप्लीट रिवीजन के लिए तैयार हो जाना है। ओके, सारे इंपॉर्टेंट जितने भी टीसीएस में आए हुए सारे क्वेश्चन जो है कल आपका होने वाला है। यहाँ पर वन वर्ड का रिवीजन होगा इंग्लिश वाले क्लास में आठ बजे से। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना ये important session. Okay, first question आप जान आपके स्क्रीन पर क्या है, अलेक्जेंडर इन्वेडेड इंडिया इन। तो अलेक्जेंडर जो है भारत पे कब आक्रमण किया था? यहाँ पर क्या होने वाला है राइट आंसर, अलेक्जेंडर कब किया था? करेक्ट आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर डी आएगा, 326 बीसी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ये क्वेश्चंस बहुत बार हो भी चुका है। Next question, question number two, Justice Hima Kohli has been appointed as the first ever female chief justice of the high court. तो जस्टिस हिमा कोहली को जो है कहाँ का चीफ जस्टिस बनाया गया है और ये first ever female chief justice है, chief justice of the high court of Telangana यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर। ओके, तेलंगाना, ठीक है, Telangana is the right answer. और तेलंगाना कब फाउंडेड हुआ था? 2 जून 2014 को फाउंडेड हुआ था। ठीक है, तमिलसाई सौंदरराजन कौन है? गवर्नर है। और के चंद्रशेखर राव कौन है? तो ये हैं चीफ मिनिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who among the following has been appointed as chief justice of the Guwahati high court. तो गुवाहाटी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में किसे यहाँ पर अपॉइंट किया गया है? क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर? गुवाहाटी के हाई गुवाहाटी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, यहाँ पर क्या होने वाला है राइट आंसर? चलिए करेक्ट आंसर क्या होगा, दिमाग पे जोर डालना है, ये सब करंट अफेयर्स।
हम्म, यहाँ पर आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, ठीक है। सुधांशु धुलिया जो है ये है correct answer. Next question, which of the following temples was built by Rashtrakutas dynasty? तो कौन सा टेम्पल जो है बनवाया गया था राष्ट्रकूटास डायनेस्टी की तरफ से? यहाँ पर क्या होने वाला है राइट आंसर? कैलाश टेम्पल, ठीक है, कैलाश टेम्पल बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रवासी भारतीय दिवस जिसको एनआरआई डे भी कहा जाता है, ये सेलिब्रेटेड होता है हर साल कब? प्रवासी भारतीय दिवस, एनआरआई डे भी उसको बोला जाता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या आएगा? प्रवासी भारतीय दिवस कब होता है? नाइन्थ जनवरी को होता है, ठीक है, नाइन्थ जनवरी जो है यहाँ पर राइट आंसर है। Next question, which dynasty had developed the Gandhara school of art in ancient India? तो किस डायनेस्टी ने डेवलप किया था ये? तो क्या होगा यहाँ पे right answer? Option number A, Kushan dynasty यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है, Kushan dynasty. Next question, question number seven, what is the theme of Pravasi Bharatiya Divas 2021? तो प्रवासी भारतीय दिवस 2021 का थीम क्या था? थीम से क्वेश्चन आता है, तो प्रवासी भारतीय दिवस 2021 का थीम क्या था? तो कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत, ओके, यानी कि ऑप्शन नंबर कितना ई हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, contributing to Atmanirbhar Bharat. When is the world Hindi day observe globally? तो वर्ल्ड हिंदी डे ये कब होता है? वर्ल्ड हिंदी डे ये कब सेलिब्रेट होता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? टेंथ जनवरी। टेंथ जनवरी को क्या होता है? दस जनवरी को क्या होता है? World Hindi day. Next question क्या है? Question number nine, which of the following is an incorrect sequence of Mughal rulers? यहां पर क्या होने वाला है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर? इनकरेक्ट यहां पर पूछ रहा है, इनकरेक्ट सीक्वेंस। देखिए बाबर हो गया, हुमायूं हो गया, ठीक है, बाबर, हुमायूं, जहांगीर, शाहजहां, आलमगीर, मोहम्मद आजम शाह, बहादुर शाह, ठीक है, ये सब। लास्ट रूलर कौन है? लास्ट रूलर भी पता है, बहादुर शाह सेकंड।
यहाँ पर इनकरेक्ट सीक्वेंस कौन सा है? अकबर, शाहजहां, जहांगीर। ठीक है, अकबर, शाहजहां, जहांगीर जो है ये इनकरेक्ट सीक्वेंस है, बी हो जाएगा correct answer. Next, national youth day ये कब होता है? नेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है? नेशनल यूथ डे, युवा दिवस जिसको बोलते हैं, तो राइट आंसर क्या आएगा? Twelfth January. Next question, which of the following, which country is the focus country of the fifty first international film festival of India? Fifty first international film festival of India में कौन सा कंट्री फोकस कंट्री था? ये करंट अफेयर्स में आपने पढ़ा होगा। बांग्लादेश जो है वो फोकस कंट्री था, Bangladesh. Next question, the Dargah of Sheikh Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki is located in. तो ये दरगाह जो है ये कहाँ पर है, कहाँ पे ये है दरगाह? राइट आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली में है ये। ठीक है, दिल्ली में है ये। Next question, which was the first Muslim dynasty that ruled India? ठीक है, कौन है यहाँ पर फर्स्ट मुस्लिम डायनेस्टी जिसने भारत पर रूल किया, शासन किया? सब लोग जानते हैं इसका आंसर स्लेव डायनेस्टी होगा। ठीक है, slave dynasty. Next question, who among the following drafted 370 article 370 of the constitution of India? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? Who drafted? निम्नलिखित में से किसने भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 का मसौदा तैयार किया था? उनका नाम क्या है? Gopal Swami Ayyangar. Next question, the definition of money bill is given in which article of the constitution of India? तो मनी बिल का डेफिनेशन ये किस आर्टिकल में दिया है? मनी बिल, मनी की जब बात होती है तो शुभ शुभ ग्यारह का बात होता है, यानी कि 11, यहाँ पे 11 और एक जीरो लगा देना है, 110 यानी 110। Next question, under which article of the Indian constitution are Indian citizens guaranteed the right to 6 fundamental freedoms? ये किस आर्टिकल में है? वेरी इजी क्वेश्चन, आर्टिकल 19 हो जाएगा यहाँ पर। Next, which article of the Constitution of India states that no citizen can be discriminated against on the basis of his religion, race, caste, sex or place of birth? तो ये कौन सा आर्टिकल हमें ये प्रोवाइड करता है? आर्टिकल 15 हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, आर्टिकल 15। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which article of the Indian Constitution prohibits trafficking in human being and forced labour? Human trafficking and forced labour ये किस आर्टिकल में आता है?
यहाँ पर राइट आंसर क्या होने वाला है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आर्टिकल 23, ठीक है, article 23 is the right answer. Next question, who has chosen as official representative of BCCI for the ICC board meeting? ठीक है, तो किसे चुना गया है ये बहुत बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन। राइट आंसर होगा जय शाह, ठीक है, इजी है ये। Next question, dash constitution amendment act 2002 provided for free and compulsory elementary education to all children. तो ये कहना था eighty six amend, sixty six constitutional amendment act 2002, ठीक है, एटी सिक्स हो जाएगा, सी आंसर करेक्ट होगा। Next, the constitution of India was first amended in which year? The constitution of India was amended for the first time, पहली बार कब जो है संशोधन किया गया था, तो कब किया गया था? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, एकदम इंपॉर्टेंट है, 1951। Next question, what is the rank of India in the Henley passport index 2021? Most important ये इंडेक्स है, ये सब एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या हो जाएगा? 85। भारत का इस पासपोर्ट इंडेक्स में जो है कौन सा रैंक है? 85 है। Okay, next question, which of the following is not related to fundamental rights? तो कौन सा जो है यहाँ पर रिलेटेड नहीं है फंडामेंटल राइट्स से? क्या होगा आपका यहाँ पर राइट आंसर, कौन नहीं है? करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है? चलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है, पहले था इसको हटा दिया गया। Next question, forming an association in India is, है ना, forming an association in India is, है ना, हम कोई भी एसोसिएशन फॉर्म कर सकते हैं भारत में, ये हमारा फंडामेंटल राइट्स है, लीगल राइट्स है, नेचुरल राइट्स है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है, ऑब्वियसली फंडामेंटल राइट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which hospital won the Kayakalp award for the third consecutive year this time? तो कौन सा हॉस्पिटल ने जीत लिया है कायाकल्प अवार्ड तीसरी बार, लगातार तीसरी बार कायाकल्प अवार्ड जीता है किस हॉस्पिटल ने? तो एम्स भुवनेश्वर ने, ठीक है, AIIMS Bhubaneswar. Next question, about 70% of the sun is made up of, तो सन का 70% भाग जो है ये किस चीज़ से आपका होता है बना हुआ, मेड अप ऑफ। यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 70% of the sun is made up of hydrogen हो जाएगा correct answer, option number A. Next होता है फिर हीलियम 28%, उसके बाद carbon, nitrogen, oxygen. Next question क्या है, which one of the following is the brightest star in the Orion constellation?
चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ब्राइटेस्ट स्टार की बात हो रही है यहाँ पर, ऑप्शन। चलिए करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर जो है सी यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी रिगेल यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, रिगेल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The headquarter of the Indian Institute of Astrophysics is located in, ये कहाँ पर इसका हेड क्वार्टर है? ऑप्शन नंबर डी बैंगलोर में। Next, the term blood moon is used to refer, blood moon is what? यहां पर क्या होने वाला है correct answer? Blood moon, the term blood moon is used to refer what? Lunar eclipse यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next, which one of the following is the largest recognised constellation, है ना, यहां पर क्या होने वाला है करेक्ट आंसर? चलिए राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा मान्यता प्राप्त नक्षत्र है? Option number A Hydra. Next question, the approximate diameter of the sun is dash times the diameter of earth, है ना, सन का जो डायमीटर है वो कितना टाइम्स है अर्थ के डायमीटर से? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो सकता है? 109, ठीक है, 109 times. Next, which of the following, which of the following, which of the following, which of the following bank is not a public sector bank? तो यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? कौन यहाँ पर नहीं है? <laughs> विच ऑफ द फॉलोइंग कितनी बार बोल दिए रे वाह। IndusInd bank option number D correct हो जाएगा। Next question, which film won the golden peacock award in the fifty first I F F I award? चलिए, तो कौन सा यहाँ पर फिल्म ने ये जीत लिया है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए इनटू द डार्कनेस ये होगा right answer, into the darkness ने जीत लिया। Next question, who was the only foreigner to receive Padma Vibhushan award in 2021, है ना, क्या है question? Only foreigner to receive Padma Vibhushan award in 2021।
क्या हो जाएगा correct answer? Shinzo Abe. Yes, option number 3 Shinzo Abe जो है ये होने वाला है correct answer. Okay, next question, the banking regulation act was passed in India. Banking regulation act ये कब पास हुआ था भारत में? बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट ये हुआ था 1949 में। Next question, what, what was India's rank in Asia Pacific personalised health index 2020 report? तो भारत का क्या रैंक है Asia Pacific personalised health index 2020 के रिपोर्ट में? भारत का रैंक क्या है? वो है 10। ओके, 10वां रैंक है भारत का Asia Pacific personalised health index 2020 में। Next question, the amount of light entering into eye can be control and regulated by. तो कंट्रोल एंड रेगुलेट किसके द्वारा किया जा सकता है? यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, पुपिल जो है यहाँ करेक्ट आंसर है। Next, where is India's first labour museum, labour movement museum located? चलिए यहाँ पर क्या होने वाला है correct answer? Option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अलपुजा जो है यहाँ राइट आंसर है। Next question, who was awarded the Nelson Mandela world humanitarian award? तो किसे दिया गया है ये अवार्ड? ये दिया गया है किसको? Nelson Mandela world humanitarian award किसे दिया गया है? तो रवि गायकवाड़ को दिया गया है, ठीक है। Next question, light ray enter the eye through the outer transparent structure at the front of the eye called the, क्या कहा जाता है इसको? इसे कहा जाता है cornea. Next, which country first indigenously developed satellite Amazonia first will be launched by ISRO? तो किस कंट्री ने ये किया है?
क्या होगा correct answer? Which country first indigenously developed satellite Amazonia? ये ब्राजील, ठीक है, ब्राजील होगा यहाँ पे right answer. Next, where is the world's longest railway platform being constructed as of January 2021? ठीक है, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म ये कहाँ पर बनकर तैयार हो गया है? क्या होगा correct answer? Vijayawada railway station, Andhra Pradesh. Next question, cathode ray are a beam of. Cathode ray जो है ये बीम होता है किसका? Cathode ray are a beam of, ये होता है किसका? इलेक्ट्रॉन्स का। Next question, which of the following metal is the most reactive metal? Most reactive metal कौन सा होता है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं यहाँ पर। Most reactive metal, correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा? Which of the following metal is the most reactive metal? चलिए करेक्ट आंसर होगा कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम राइट आंसर होगा, calcium is the right answer. Next, at what temperature does iron melt? किस टेम्परेचर पे आयरन मेल्ट होता है? यहाँ क्या होने वाला है राइट आंसर? आयरन किस टेम्परेचर पे मेल्ट होता है? तो ध्यान रखना है 1538 degree Celsius. Okay, 1538 degree Celsius. Next, iron boils at about dash degree Celsius, ये हो जाएगा 2861। Next, which element is used to make the coils used in water heater? चलिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? विच किस एलिमेंट का यूज किया जाता है? निक्रोम को किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is the scientific name of peacock? Peacock का साइंटिफिक नेम क्या है? ठीक है, what is the scientific name of peacock? इसका साइंटिफिक नेम क्या है पीकॉक का? पावो क्रिस्टेस, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, option number B Pavo cristatus answer होगा। Next question, Bos mutus is the scientific name, ये किसका साइंटिफिक नेम है?
ये हो जाएगा डोमेस्टिक याक। याक यहां पर होगा आंसर, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Next, Citrullus lanatus is the bio botanical name for, Citrullus lanatus is the botanical name for, ये किसका है बोटानिकल नेम? बड़ी खतरनाक नेम है, वाटरमेलन यहाँ पर करेक्ट आंसर है, ठीक है। Next, World Braille Day annually observed by United Nations, कब होता है ऑब्जर्व्ड? ये ये होता है कब? फोर्थ जनवरी को, ठीक है, फोर्थ जनवरी को होता है। Next, the Commonwealth of cricket, इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? The Commonwealth of cricket, इसके ऑथर का नाम क्या है? कॉमनवेल्थ के ऑथर का नाम है रामचंद्र गुहा, है ना, option number one. What is the full form of Saksham? Saksham का फुल फॉर्म क्या है? चलिए, सक्षम का फुल फॉर्म यहां पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? सक्षम का फुल फॉर्म क्या है? संरक्षण क्षमता महोत्सव, option number B, yes, option number B जो है करेक्ट है। Next, Canis lupus is commonly known as, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं? कैनियस लूपस को क्या कहा जाता है? इसका क्या नाम है? ग्रे वॉल्फ, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए, वॉल्फ हो जाएगा यहाँ पे correct answer. Next question, name the book, name the author of the book Manohar Parrikar off the record, इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? Name the author of the book Manohar Parrikar off the record, इसके ऑथर का नाम क्या है? करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? सबका क्या होना चाहिए ए बी सी डी में?
चलिए वमन प्रभु यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए तो कल फिर से मिलेंगे DANGAL के सेट नंबर फाइव में, ready for tomorrow DANGAL five. आज का कैसा क्या परफॉर्मेंस है, अपना अपना स्कोर कमेंट कर देना। बाकी सुबह आठ बजे से जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का होने वाला एक बहुत बड़ा वाला मैराथन, ठीक है, दो सौ से ज़्यादा क्वेश्चन होगा। कोशिश करेंगे कि कम टाइम में दो सौ क्वेश्चन को कवर कर दें फुल स्पीड के साथ। तो अगर रिव-, अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं एग्जाम से पहले टीसीएस का सभी क्वेश्चंस, तो कल सबका welcome है आठ बजे से, ओके, ठीक है, कल welcome है आठ बजे से। अगर आप चाहते हैं कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का एग्जाम जाने से पहले टीसीएस वाले सारे क्वेश्चंस को एक बार रिवाइज करवा दिया जाए मैराथन के रूप में, तो कल आपका स्वागत है आठ बजे से। तो कल ही मिलेंगे आठ बजे सुबह में। तब तक के लिए ऑल the best, अपना ध्यान रखिए और ऐसे ही पढ़ते रहिए।